दोस्तो आज से नारियल उगाने का प्रोसेस सुरू करेंगे उसके लिए हम तीन नारियल ले लिए हैं और इन तीनों नारियलों को अलग अलग तरीके से उगाने की कोशिस करेंगे और देखेंगे कि किस तरीके से नारियल जल्दी उगता है तो क्या हुआ इसके पहले दोस्ते एक बार और मैं नारियल उगाने की कोशिस किया था लेकिन उसमें मैं एक गलती कर दिया था उसके वज़े से वो नारियल उगा नहीं था जमा नहीं था वो गलती आपको नहीं करनी है वो क्या गलती थी आगे वीडियो में बताएंगे लेकिन आज का प्रोसेस हम सुरू करते हैं क्या करना है दोस्तों आपको अगर घर पे नारियल उगाना है तो मार्केट से आप नारियल ले आए और देख के लिए आए को नारियल कहीं पर damage नहों उसे पानी हो ऐसे हिला करके आप check कर लें जिसे आवाज आ रहा होगा तो ऐसे पानी के आवाज आ रही हो और नारियल अगर छिला हुआ मिले तो ठीक है बीना छिला हुआ मिले तो छिले और उपर का जटा थोड़ा सा छोड़ दे इधर जहां पर वाज जमना है क्योंकि यहीं से उसे नमी ज्यादा मिलेगी और नमी के वज़े से ही जमता है तो य फले पानी में जो है इन तीनो को हम डाल देंगे पहला प्रोसेस यही है पानी में डाल देंगे और एक पत्थर से इसको हम डुब हो देंगे एक पत्थरकते हैं कि दबा कि रखखेगा पानी में पूरा भीग जाएगा तो यह मैंने पत्थर्श दबा दिया है मैं छोड़ दूंगा लगभग 15 घंटे के लिए 15 घंटे के बाद देखते हैं आगे क्या करना है तो दोस्तों आज है दूसरा दिन और आज मैं ले लिया हूँ एक खाली डबा और एक जग पानी और एक खाली पॉलोथेन तो इसी से हम शुरू करेंगे उगाना और हमारा यह डबा जो है जिसमें मैं रखा था वो यह है इधर दिखाईए देखिए पानी काला भी हो गया है लगभग 15-16 घंटा जो इसको डूबा के रखा हूं तो पत्थर को हटाता हूं मैं यह आगया हमारा नारियल उपर यह है और सुरू करते हैं क्या करना है सबसे पहले इस खाली डिब्भा में हम थोड़ा सा पानी डालेंगे का यह मैं पानी डाल दिया और छोटा वाला रहा है है तो छोटे वाल्यकुनिया यह पानी को या ज़ादा हो गया इसको हम एससे रख देते हैं एसे और उपर चाहिए तो धोती या या फिर एक कोई कपड़ा ढाल सकते है मैं डालें कि दिक्कत नहीं कोई कपस्ता तो इसका मूँ जो एक नारियल जो है पॉलोथिन के अंदर हो गया और जो तीसरा नारियल बचा है इसको हम मिट्टी में लगाएंगे चलिए तो तीसरा नारियल लगाएंगे यहां मिट्टी में यहां नमी भी है और हमारे पास फावडा नहीं है इसलिए देखो वह यह चोंसिला हैं कारपेंटर का और जमीन में इसे लगाते वक्त जो है आपको यह ध्यान रखना है कि वहां पर नमी हर वक्त रहनी चाहिए और नारियल के ऊपर डिरेक्ट सन लाइट नहीं पड़नी चाहिए तो दोस्तों यहां मैं लगा दिया हमिट्टी में यहां पर हमको डेली पानी देना है और देखते हैं कि तीनों में से सबसे पहले कौन सा उगता है चलिए अब मिलते है एक हफ्ते के बाद तो आज दोस्तों मैं डेढ पोने दो महीने के बाद वीडियो फिर से शुरू कर र था क्योंकि मैं पानी ज्यादा डालके गया था यह सुख गया था इसलिए लग रहा है उगा नहीं इसको मैं तोड़ के देखता हूं अब मैं यह कुछ Korean करके आ अगया है थोड़ा सा गया है ते देल महीने हो गया बीच दिन आमने पानी दिया था और जो है एक महीने से सू इतना उग गया है तो इसमें जो है थोड़ा सा मुझे दिख रहा है इधर यह देखिए उगा है इसको हताग देखते हैं कितना बड़ा इसमें हो गया है इसको देखिए पानी मिलता गया तो यह दोस्तों इतना बड़ा हो चुका है चलिए ठीक है डेड़ महिने में लगबग इतना उग गया है अब मैं फिर जो है इसमें पानी रख करके मैं रख देता हूं देखता हूं कितने दिनों में थोड़ा सा बड़ा होता है यह तो इसमे नारियल रखे थे लेकिन दोल ही दिखा रहे हैं यह तो सुख गया था भाई का पाए अपनी ट्यूंध टीम को बोलक्त लाईंगा पानी फूल हो जाने के बाद जो है वीडियो को डिलीट भी गिया उसी वीडियो को डिलीट करने के चक्कर में जो है इसनारियल का भी वीडियो में गलती से डिलीट कर दिया जो है बीच का पार्ट जो था गलती से मैं डिलीट कर दिया इसके लिए सोरी लेकिन प्रोसेस क्या क्या अब इसे मिट्टी की जरूत है और ये एक जड़ ये है तो ये तीन महिने में हुआ क्या था मैं बताता हूं कि जो है तीन में लगाया था एक ये पॉलो थीन में था एक डब्बा में था एक मिट्टी में में लगाया था तो ये जो पॉलो थीन में था और डब्बा में जो ल दब्व में था वो में नीचे रखा हुआँ तो यह थोड़ा सा बढ़ा हुआ उसको चुए ने कुतर दिया जहां तक मुह पहुंच गया वो अगया दूसरी बात जो मिट्टी में मैं लगा था वह ग्रोथ बहुत तेजी से हो रहा था बहुत तेजी से हो रहा था लेकिन उस किसी ने उपाड़क फेक दिया। यह सिर्फ हमारे पास यह बचा है तो आपको क्या करना है दोस्तों जमीन कहीं जमीन में भी लगाते हैं तो आपको ध्यान रखना है कि डिरेक्ट सूरज की रॉसनी इस पे नहीं पड़नी चाहिए कुछ दिनों तक लबग दो डाई महीने तक आपको यह ध्यान रखना है और पानी में रखते हैं डिबा में पोलो थीन में तो च्छाय में रखेंगे ही जमीन में भी लगाते हैं तो आपको ध्यान लेकिन जो है डब्बे में रखता उससे जादा जल्दी से ग्रोथ मिट्टी में हो रहा था लेकिन इसे उगाने के लिए कम से कम तीन महीन आपको वेट करना ही पड़ेगा साड़े तीन महीने में इतना बड़ा हुआ है और एक बात और है कि जब थोड़ा सा उगता है मैं दूसरा नारियल मंगवाया हूँ यह थोड़ा सा उग गया है यह देखे यह इस पर लोग का कहना है कि इतना उग जाए इसको तोड़ के खाने के बाद जो है जो औरते खाते उसका बेटा पड़ा होता है यह कितना सत्त है मुझे नहीं मालूम है लेकिन याद आ गया तो मै स्लेक्ट किया है यहां यहीं पर लगाएंगे तो यह दोस्तों हो गया तयार नारियल उगाते वक्त आप यह ध्यान रखेंगे करना पड़ेगा बहुत जल्दी से नारियल नहीं उपकता है तो इस वीडियो को अब कतम करो भईया बहुत लेट हो गवा